हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये मेरा उसी दिन वाला ऑर्डर है जिस दिन गलती से मैं वन के जी का बेस बेक कर दी थी और मुझे हाफ़ करना था, तो इसमें से और कट करके मैं उस दिन टू टीयर में यूज़ कर ली थी। आप अगर मेरी पूरी वीडियो देखते होंगे तो ये बात आपको पता था। और इसको है ना मुझे हाफ़ के जी में ट्रांसफ़र करना था, लेकिन है ना मैं बोली वेस्ट हो गया, इससे अच्छा जाने दो, मैं कस्टमर को ही ज़्यादा दे देती हूँ, थोड़ा सा अपने पास रख के क्या मतलब है। तो इसके लिए है ना इसमें मुझे 200 ग्राम नहीं 250 ग्राम मुझे व्हिपिंग क्रीम लग गया था और मैं बहुत कम ही लगा के इसको पूरा कवर करी हूँ। ये cake टोटल 700 ग्राम में मेरा तैयार हुआ था, लेकिन जाने दो, बर्बाद करने से अच्छा है कि मैं कस्टमर को दे दी, वो ज़्यादा हैप्पी हो गए तो मुझे भी कुछ ज़्यादा ही अच्छा लग गया। और इसमें मैं दो लेयर निकाली हूँ और एक लेयर उस दिन वाला था, उसमें से थोड़ा सा निकाला हुआ है, पूरा वो कंप्लीट नहीं है, लेकिन मैं फिर भी इसमें ऐड कर दी और थोड़ा सा क्रीम लगा के वो जगह को कवर करी हूँ। आगे आप लोग देखेंगे। और मैं अच्छे से ही इसमें गनाश और चोको चिप्स ऐड करी हूँ, जिसका प्राइस है ना मैं 300 ही ली हूँ। ऐसा नहीं कि मैं cake ज़्यादा दी हूँ तो प्राइस भी ज़्यादा बढ़ा दी हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं सिर्फ 300 रुपया ली हूँ। आप मेरी पूरी वीडियो देखते होंगे तो आपको पता ही चल रहा होगा कि हाँ मैं इतना ही हर cake में ऐड करती हूँ, ऐसा नहीं है कि इसमें कंजूसी करी हूँ और बाकी सब में ज़्यादा करती हूँ। कस्टमर को ये cake बहुत ही पसंद आया था। जब सामने वाले का फीडबैक आ जाता है तो काफ़ी अच्छा लगता है, ये हर होम बेकर को पता है। और इसका सिंपल सा मैं नॉर्मल जैसा हर cake की लेयरिंग करती हूँ इसका भी करी हूँ। दोनों ही लेयर में अच्छे से ही गनाश डाली हूँ और अपने क्रीम में भी गनाश डाल के उसको मेल्ट करके फिर इसमें लगाई हूँ। अच्छे से ही अपने cake की सोकिंग करी हूँ। इससे क्या होगा कि आपके cake का टेस्ट बढ़ेगा ही, कम बिल्कुल भी नहीं होगा। और जो आप बेस का देख रहे हैं थोड़ा निकाला हुआ, ये उसी दिन का निकाला हुआ है और मैं इसको भी संभाल कर रख दी थी क्योंकि मैं बोली कस्टमर को ही ज़्यादा देना बेस्ट है, क्योंकि कभी-कभी कस्टमर भी हैप्पी होना चाहिए, वो भी ज़्यादा वाला कि अरे आधे के जी में वन के जी का धमाका हुआ है। और इस वॉइस ओवर में आपको बहुत सारी आवाज़ें सुनने को मिल रही होंगी क्योंकि मैं रोड पे वॉइस ओवर कर रही हूँ, घर से वॉइस ओवर ही नहीं करी। अब मैं थोड़ा अलग जगह पे हूँ तो मैं क्या करूँ, मुझे कोई जगह ही नहीं मिल रही है कि मैं शांति से बैठ के वॉइस ओवर कर दूँ, तो उसके लिए मैं आप लोगों से सॉरी बोलना चाहूँगी। और ये देखिए, ये थोड़ा सा जगह यहाँ पे बेस ही नहीं है, तो अगर वहाँ पर मैं नहीं लगाती तो मुझे थोड़ा प्लेन सरफेस नहीं मिलता, इसके लिए मैं पहले ही कवर कर दी हूँ उसको। और मैं हमेशा ही बोलती हूँ कि मैं है ना फाइनल आइसिंग पाइपिंग बैग में भरकर ही करती हूँ, इससे क्या होता है जल्दी हो जाता है। अगर आपको ज़्यादा क्रीम लगाना है तो भी आप कर सकते हैं, अगर आपको कम करना है तो भी पाइपिंग बैग काफ़ी हेल्प करता है आपका इसमें। तो इसके लिए अगर कभी आपको कम ही क्रीम लगाना रहे तो भी पाइपिंग बैग का यूज़ करिए, क्योंकि आप अगर डायरेक्ट लगाएंगे ना तो आपका अच्छे से ही लगाना रहेगा और इससे है ना फिनिशिंग भी अच्छी होती है। तो आप हमेशा ही पाइपिंग बैग का ही यूज़ करें, वो ज़्यादा बेस्ट है मेरे ख्याल से। आपकी जब तक फाइनल फिनिशिंग अच्छी ना हो जाए आप करते रहिए। जब आप cake बनाना सीखेंगे तो सबसे ज़्यादा मुश्किल काम यही रहेगा कि आपको लेयरिंग और इसकी फाइनल आइसिंग में ही पड़ेगा और cake बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप cake बनाना चाह रहे हैं, अगर आपके अंदर जुनून है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि है ना एक cake, दो cake, चार cake होगा कि आप अच्छे से फिनिशिंग नहीं दे पाएँगे। उसके बाद हाथ चलने लगता है, आपको खुद ही मज़ा आने लगेगा इस काम में। हाँ ये अलग बात है कि cake बनाने में तो मज़ा आएगा और आगे पीछे वाला जो काम करना पड़ता है उसमें तो बिल्कुल भी नहीं आएगा, लेकिन cake बनाने में तो मुझे भी बहुत मज़ा आता है। ये आपको देख के भी अच्छा लग रहा होगा कि जब कोई cake बनाता है तो कितना अच्छा लगता है। जो सोयल वाली डिज़ाइन मैं बनाई हूँ, मुझे अभी भी उतना प्रॉपर जैसा प्रोफेशनल वाले करते हैं वैसा नहीं आता है। इसके लिए मैं हर cake में ट्राई करते रहती हूँ, कभी नहीं भी करती हूँ। और जो cake बना रहा है और वीडियो डाल रहा है उसको ये बात पता होगा कि होम बेकर के लिए सबसे बड़ा टास्क तो उसकी डिज़ाइन रहती है, cake बनाना तो कुछ भी नहीं है। अब अब ये रहता है कि कौन सी डिज़ाइन डालूँ नया, क्योंकि कभी-कभी कस्टमर की डिमांड रहती है कि मुझे यही डिज़ाइन चाहिए, जैसा कि मुझे इस cake में हुआ कि कस्टमर की डिमांड थी कि मुझे यही टाइप का cake बना कर दो, तो हमको बना कर देना ही पड़ता है। फिर भी मैं इसमें थोड़ा बहुत चेंज कर ही दी हूँ, क्योंकि मैं बोली कि ऐसा डिज़ाइन मैं बना चुकी हूँ, तो वो बोले ठीक है आप थोड़ा चेंज कर दो चलेगा, लेकिन मतलब मुझे ऐसे ही टाइप की डिज़ाइन चाहिए। फिर मैं थोड़ा सा चेंजेस करी हूँ उसमें और आगे आपको बताऊँगी भी कि क्या चेंजेस करी हूँ। और मैं अपना टर्न टेबल इसके लिए घुमा रही थी कि जितना गनाश को नीचे गिरना था उतना गिर जाए, नहीं तो बाद में जब नीचे आता है और डिज़ाइन बना देंगे ना तो डिज़ाइन ख़राब होने का डर रहता है। तो आप जब कभी भी गनाश को कवर करें ना तो थोड़े टाइम के लिए रुक जाएं, दो तीन मिनट के लिए, उससे ज़्यादा नहीं। और ये डिज़ाइन उनका नॉर्मल टाइप में था। अब मैं आपको कैसे समझाऊं, ऐसा डिज़ाइन मैं बना चुकी हूँ, लेकिन इसको ना मैं राउंड में कर दी, दोनों आगे के साइड में कर दी हूँ कि थोड़ा सा चेंज लगे, ऐसा ना रहे कि अरे ये सेम ही डिज़ाइन बना चुके हैं। और ये कलर भी मैं अपने आप से कर दी हूँ, वो कलर का भी नहीं बोले थे, तो मैं बोली थोड़ा अलग कलर करूँगी ना तो थोड़ा और अच्छा लगेगा। तो आप लोग ज़रूर बताना कि हाँ ये cake का डिज़ाइन मेरा अच्छा लगा है कि नहीं। अगर आप लोगों को अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये नीचे मैं बॉर्डर दे दी क्योंकि क्रीम बच गया था ना, तो मैं बोली अब उसको रख के कोई फ़ायदा नहीं है, तो मैं है ना नीचे उसको क्रीम से बॉर्डर कर दी हूँ और काफ़ी सुंदर मेरा ये cake लग रहा था। और वो नाम लिखने के लिए बोले थे, इसके लिए मैं इसके बीच में नाम लिख दी हूँ। और एक गार्निशिंग थी हार्ट शेप का मेरे पास, वो भी मैं बीच में रख दी हूँ। और इसमें बहुत बड़े बड़े स्प्रिंकल डाली हूँ क्योंकि थोड़ा सा अलग लगे, नहीं तो बाकी सारे cake के जैसा ये भी सेम दिखेगा तो अच्छा नहीं लगता है कि बार बार मैं सेम सेम डिज़ाइन आप लोगों के साथ शेयर करूं। और मेरे पास इतने ऑर्डर नहीं रहते हैं कि कोई cake मैं बनाऊं और उसका वीडियो ना बनाऊं। कभी-कभी तो कोई दिन ऐसा रहता है कि ऑर्डर ही नहीं रहता है, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी आ जाता है कि दो तीन cake का ऑर्डर रहता है तो दो तीन दिन तक मेरा चल जाता है। इसलिए मैं वीडियो मिस नहीं करना चाहती थी और इसीलिए मैं थोड़ा सा चेंज कर दी हूँ और उम्मीद करूँगी कि आप लोगों को अच्छा ही लग रहा होगा। और फिर है ना मैं दो बटरफ्लाई भी लगा दी थी, वैसे वो बटरफ्लाई लगाने भी नहीं बोले थे, लेकिन मैं थोड़ा हटकर बनाना चाह रही थी, इसके लिए ये सब करी हूँ। और कस्टमर को तो मेरा ये cake इतना सुंदर लगा, बोले अरे आप चेंज भी कर दिए तो भी बहुत सुंदर बनाए हो। और मैं ये हैप्पी birthday का टैग लगा दी हूँ। और ये रहा मेरे cake का फाइनल लुक। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.